पापा के बाद से ही चिराक पास्वान बेहंद अस्तब्ध हैं जिस तरीके से चिराक पासवान के अपने चाचा भाई या पो अपने सांसदों ने उनका साथ छोड दिया है चिराक पासवान बेहत दुखी हैं कभी अपने परिवार की बात करने वाले रामदिलास पासवान के बेटे चिराक पासवान ने अब उन्हीं तमाम चीजों को याद किया है अपने पापा के दीवे सीख को याद किया है और एक पुराना जो लेटर कुछ दिन पहलो ने लिखा था उसको शेर किया है उन्होंने ट्विट किया है उस लेटर को आप देख सकते हैं जो 29 मार्स 2021 को लिखा गया था उन तमाम लेटर को शेर करते वे चिराग पासवान ने लिखा है पापा की बनाई इस पार्टी और अपने परिवार को साथ रखने के लिए किये मैंने प्रयास किया लेकिन असफल रहा पार्ट लिखा है किस तरीके से होली के दिन उन लिखा आदर नीए चाचा जी आज होली के दिन या पत्र में इसलिए लिखरा हूं क्योंकि पापा की बिना यह पहली होली है जिसमें हम सब साथ नहीं हैं जब तक पापा थे इस तेवार को हम लोग खूब धुमधां समनाते थे पर अब उनके नहीं रहने पर सायद ही हम कभी वैसी होली दुबारा मना पाए। इस पत्र के लिखने से पहले आप से मिलकर बात करना चाहता था। खालिक सहाब और सुरजभान जी ने कई बार प्रयास किया यारी कहीं कोई समस्या है तो उसे साथ बैटकर सुलजा लिया जाए। लेकिन आपके तरफ से कोई भी साकरात्मक जबाब नहीं विला जिसके परणाम स्वरूप आज सारी बाते इस पत्र के माध्यम से आपको लिख रहा हूँ। 12 में चाचा रामचंदर चाचा की निधन के बाद से ही मैंने आप में बदलाव देखा है और आज तक देखते आ रहा हूँ। चाचा की निधन के बाद प्रिंस की जिम्मेदारी चाची ने मुझे दे दी और कहा कि आज से मैं ही प्रिंस के लिए पिता समान हूँ। मुझे उसके भविश्य को बेतर करने की जबाब दी ही दी। रामचंद्र चाचा के नई रहने के कारण पापा और मम्मी भी बहुत दुखी रहने लग गये थे। प्रिंस को आगे बढ़ाने के लिए उसको परदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी मैंने दी। ताकि आप सबके सामने ही प्रिंस पार्टी को बढ़ा पाए और बिहार में अपने पाउं जमा ले। मेरे इस फैसले से सभी लोग खुश हुए मुझे विश्वास था कि प्रिंस को मिली नई जिम्मेदारी से आप भी संतुष्ट होंगे और प्रिंस के लिए खुश होंगे। परंतु उस वक्त मुझे पीरा हुई जब आप इस फैसले के विरोध में नराज हो गएं और आपने प्रिंस को नई जिम्मेदारी के लिए उसे सुबकामना देना भी उचित नहीं समझा। पापा चाहते थी कि मैं पार्टी के लिए और समय दू उसके लिए उन्होंने मुझे पार्टी का राष्ट्री अध्यक्ष बनाने का निर्ने लिया। आपने इस फैसले पर भी अपनी नराजगी जताई। उन्होंने इस खत में आगे तमाम चीजों का जिक्र किया है। प्रिंस राज जोकी फिलाल समस्तिपूर से लोकसभा के सांसर है। उन्हें अस्थापित करने की भी बात चिराग पासवान ने कही। रामचंद्र पासवान जोकी प्रिंस राज के पिता थे। रामविलास पासवान के छोटे भाई थे। के निधन के बाद से ही पशुपती पारस में बदलाओ की बात चिराख पास्वान कर रहे हैं उन्होंने एक पोश्ट किया पुराने लेटर पोश्ट साजा किया है अब बटर हेडलाइन्स बिहार के साथ अगर आप तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द स